Hello students, welcome to this session. और इस सेशन में हम सीखेंगे हाउ टू राइट फ्रैक्शंस। जब हम फ्रैक्शंस की बात करते हैं आ, तो हम लोगों के पास आ, कुछ चीज़ें ये भी आती हैं, अ हाफ, अ क्वार्टर या थ्री क्वार्टर्स। अब इसमें से कई चीज़ें जो हैं वो डेली लाइफ में हम लोग यूज नहीं करते, लेकिन फॉर्मल लैंग्वेज में इनका प्रयोग किया जाता है। ठीक है ना। आ, आपने अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आपने इन्हें अंश बटा हर पढ़ा होगा। अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आपने इनको न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर करके पढ़ा होगा, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर। तो यहाँ पर जो वन है वो न्यूमरेटर है और जो थ्री है डिनोमिनेटर है। और सेकेंड एक्सप्रेशन में थ्री जो है न्यूमरेटर है और फाइव जो है डिनोमिनेटर है। और बड़ा इंटरेस्टिंग पार्ट एक यहाँ पे आता है, कार्डिनल नंबर्स होते हैं हमारे one two three four five. Adjective मैंने सिखाया सीधे नंबर होते हैं, सीधे, जिनको हमने सबसे पहले सीखा वन टू थ्री फोर फाइव, और बाद में हमने सीखा ऑर्डिनल उल्टे नंबर, और first second third fourth fifth, ये हम लोगों ने सीखा। ठीक है, तो न्यूमरेटर को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज करते हैं cardinal number. Use cardinal numbers to read the numerator and ordinal number. अब ऑर्डिनल नंबर में हमारे पास जो शुरुआत होती है फर्स्ट और सेकंड से होती है, third fourth fifth six seventh eight nine tenth eleventh, कहीं भी जा सकते हैं ये। लेकिन जब हम न्यूमरेटर को पढ़ते हैं, न्यूमरेटर को बोलते हैं, तो हम फर्स्ट और सेकंड का यूज नहीं करते, क्योंकि देखिएगा आ, ये तो एक फ्रैक्शन नहीं हो सकता, ये एक फ्रैक्शन हो सकता है, तो हम इसे वन हाफ तो बोल सकते हैं, लेकिन वन सेकेंड नहीं, वन सेकेंड नहीं बोलेंगे। तो जब भी हम फ्रैक्शंस को पढ़ते हैं तो उसमें फर्स्ट और सेकंड का यूज नहीं किया जाता। ठीक है, न्यूमरेटर कौन है और डिनोमिनेटर कौन है, हिंदी में इसे अंश और इसे हर कहा जाता है, लेकिन अब हिंदी पीछे छूट गई है, एटलीस्ट इंग्लिश पढ़ते हुए तो छूटी जाएगी। तो हम आ, इसके लिए आ, यूज करते हैं कार्ड, कार्डिनल्स का वन टू थ्री फोर फाइव का, और इसके लिए हम यूज करते हैं ऑर्डिनल्स का, जो कि थर्ड से स्टार्ट होते हैं। ठीक है, अगर आपका न्यूमरेटर एक है, एक है न्यूमरेटर, तो हम डिनोमिनेटर में एस को ऐड नहीं करते। लेकिन अगर आपका न्यूमरेटर एक से ज़्यादा है तो हम डिनोमिनेटर में एस ऐड करेंगे। ये मैंने सब्जेक्ट और एग्रीमेंट में भी आपको सिखाया और यहाँ पर भी मैं आपको सिखा रहा हूँ। ठीक है, जैसे वन थर्ड, क्योंकि न्यूमरेटर जो है एक है। अब इसको और देख लीजिएगा, यहाँ पे, यहाँ न्यूमरेटर क्या है, टू है, जो एक से ज़्यादा है। तो जब हम इसको रीड करेंगे, जब इसको बोलेंगे तो टू थर्ड्स बोलना पड़ेगा। लेकिन जब हम वन को बात कर रहे हैं, न्यूमरेटर वन है, तो हम डिनोमिनेटर में एस ऐड नहीं करेंगे। लेकिन अगर आपका न्यूमरेटर एक से ज़्यादा है तो डिनोमिनेटर में हम लोगों ने को एस ऐड करना होगा।
आप मैथ्स के टीचर आपको बोलते हैं टू थर्ड तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनके ग्राम उनको ग्रामर का एंगल सेटिस्फाई नहीं करना होता। But I I being a teacher of language I need to tell you this. तो ये आपको शायद पता हो, ना पता हो तब भी ठीक है। तो आप अगर न्यूमरेटर की वैल्यू एक है तो डिनोमिनेटर में हम लोग एस ऐड नहीं करेंगे, और अगर न्यूमरेटर की वैल्यू वन है तो वन थर्ड या आ थर्ड, वन सिक्स या आ सिक्स, वन एट्थ और एट्थ में ये वॉवेल है तो एन एट्थ आएगा, वन फिफ्थ या आ फिफ्थ भी कह सकते हैं अगर वन के केस में। लेकिन अगर न्यूमरेटर की वैल्यू एक से ज़्यादा है तो आप ए नहीं लगा सकते, आपको टू थ्री जो भी जो भी न्यूमरेटर की न्यूमरेटर की वैल्यू दी गई है वो बोलनी है, और डिनोमिनेटर में आपको एस ऐड कर देना है। कैट में एक क्वेश्चन आया हुआ है जिसमें टू थर्ड्स की जगह टू थर्ड लिखा हुआ है और फिर हमें वहां पे एस ऐड करना पड़ा। तो आ, ये पार्ट आप सीख लीजिएगा, और ये सब लिखा हुआ है आपके पास, तो आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत भी नहीं होगी। ठीक है, आगे देखते हैं, कुछ आते हैं मिक्स फ्रैक्शन। एक्चुअली पीपीटी में मैं बना नहीं पाया, वरना इसको लिखा ऐसे जाता है, ये ऐसे लिखा जाता है, और इसे हम कैसे लिखेंगे, इसे हम ऐसे लिखेंगे। पीछे हटिएगा, थ्री फोर्थ, थ्री फोर्थ ये लिखा हुआ है ये, ठीक है, थ्री फोर्थ आएंगे। तो इसको हम बोलते कैसे, थ्री एंड थ्री क्वार्टर्स या थ्री एंड थ्री फोर्थ्स भी बोल सकते हैं। इसको हम कैसे बोलेंगे, सिक्स एंड वन एट्थ, क्योंकि न्यूमरेटर की वैल्यू, न्यूमरेटर की वैल्यू वन है तो एस ऐड नहीं होगा। न्यूमरेटर की वैल्यू एक से ज़्यादा है तो हमने यहाँ पर क्वार्टर्स तो लगा ही दिया है। अगर हम इसको थ्री लगाते और फोर्थ लगाते तो हम इसे थ्री फोर्थ्स बोलते, ठीक है। ये मिक्स फ्रैक्शन है आपका। अगर आपके डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर में टू या फोर आया हुआ है, जैसा कि आपने देखा ना यहाँ पे फोर आया हुआ था, तो जब फोर है यहाँ पे तो हमने यहाँ पे तो क्या लगा रखा है थ्री फोर्थ, और यहाँ क्या लगा रखा है थ्री क्वार्टर्स। तो मैंने कहा कि आप यहाँ पर थ्री फोर्थ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास कुछ स्पेशल वर्ड्स हैं, जैसे आ, ये, तो हम इसे one upon second, one second नहीं बोल पाएंगे, वन सेकेंड नहीं, क्योंकि सेकंड और फर्स्ट का यूज जो है कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होगा, नहीं होगा। तो आप इसे वन हाफ या आ हाफ बोल सकते हैं, इसे आप वन फोर्थ बोल सकते हैं या वन क्वार्टर, वन फोर्थ भी बोल सकते हैं, आ, और वन क्वार्टर या आ क्वार्टर भी लगा सकते हैं। और थ्री फोर्थ को जो थ्री अपॉन फोर है, आ, इसको हम बोल सकते हैं थ्री क्वार्टर्स, आप इसे थ्री फोर्थ भी बोल सकते हैं। तो तभी आता है ये जब आपका ये बॉटम या जो डिनोमिनेटर है वो जो है टू या फोर हो, ठीक है।
बहुत आसान है, ऐसा कुछ नहीं है, इंटरेस्टिंग पार्ट है ये, बस एक बार लिख के देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। आ, इस टॉपिक से पहले, इस वीडियो से पहले हम लोगों ने कहा Noun एडजंक्ट, और Noun एडजंक्ट में हमने सीखा था कि Noun जो एडजंक्ट, जो Noun एडजेक्टिव की तरह काम करता है उसका प्लूरल फॉर्म नहीं बनाते, और वहां पर कुछ एक्सेप्शंस हैं जहां पर हमने प्लूरल मॉडिफाई, प्लूरल Noun मॉडिफायर्स को भी देखा, जैसे सेल्स डिपार्टमेंट, अकाउंट्स डिपार्टमेंट, ये सब देखा, savings account, sports channel, sports car, ये सब देखा। तो अगर फ्रैक्शन को हम एक कंपाउंड एडजेक्टिव की तरह यूज करते हैं और अगर इसकी वैल्यू एक से ज़्यादा है तो हमें एस ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो टू थर्ड मेजोरिटी मत नहीं करेंगे, टू थर्ड्स मेजोरिटी या टू थर्ड्स इंक्रीज, ठीक है। अगर जो है, अगर इसकी वैल्यू एक से ज़्यादा है तो न्यूमरेटर की वैल्यू, न्यूमरेटर की वैल्यू एक से ज़्यादा है तो आप एस ऐड करेंगे। ये नहीं कहेंगे सर आपने वहाँ जो लास्ट में एक्सरसाइज कराई थी तो कहा था कि Noun है बाद में तो एस नहीं लगाएंगे, लेकिन ये फ्रैक्शन है और फ्रैक्शन में आप यही आएगा। तो इसी चीज़ को यहाँ पे रुकिएगा और Noun मॉडिफायर के वीडियो में जो हम लोगों ने लास्ट में एक्सरसाइज करी थी उससे चेक करिएगा। आप three layer cake, three layers cake नहीं होगा, लेकिन थ्री फोर्थ, थ्री फोर्थ मेजोरिटी, अगर यहीं पर अगर हम लिखें आ थ्री लेयर केक, तीन लेयर का केक है, ठीक है, लेकिन अगर हम इसी करें आ थ्री फोर्थ इंक्रीज या ए एस ई या प्रॉफिट या लॉस, प्रॉफिट लगा सकते हैं, लॉस लगा सकते हैं, तो वो थ्री फोर्थ आएगा। तो इस चीज़ को बड़ा ध्यान रखिएगा जरा, यही चीज़ आपको सीखनी है ना। लैंग्वेज में जो चीज़ सबसे इंटरेस्टिंग है वो है इसका एक्सेप्शन वाला पार्ट। तो इसमें एक्सेप्शन आता है थ्री क्वार्टर्स। तो थ्री क्वार्टर्स में एक एक्सेप्शन है, हम बोलते हैं जैसे हमने यहाँ क्या लगा टू थर्ड्स, तो आप कहोगे सर यहाँ पे लगाइए एस लगाइए, तो ये थ्री क्वार्टर लेंथ कोट होता है। सर ये थ्री क्वार्टर लेंथ कोट क्या होता है? ये ऐसा होता है, जनरली जो हम कोट पहनते हैं वो हमारे वेस्ट तक आता है, वेस्ट या थोड़ा हिप्स के एरिया को कवर कर लेता है, लेकिन ये जो ये जो आपका नीच तक जो आ रहा है, नीच तक, इस कोट को कहा जाता है a three quarter length coat. Generally girls बहुत पहनते हैं इसे, और आ, आ, ये आ, हमारे एंकल्स तक रहता है, सॉरी नीच तक रहता है, नीच तक रहता है, घुटनों तक रहता है हमारे। तो this is called a three quarter. Otherwise इसके अलावा अब ये चीज आपको दिखाई पड़ रही है, आपने एक सेकंड में सीख लिया, मुझे बहुत रिसर्च करनी पड़ती है इसके लिए।
ठीक है। तो आ, अगर हमारा होता कोई और Noun होता, ठीक है ना, आ टू डे लीव, आ टू डेज नहीं होगा, टू डे लीव होगा। लेकिन अब ये फ्रैक्शन है तो अगर न्यूमरेटर की वैल्यू एक से ज़्यादा है तो आपको एस लगाना ही पड़ेगा। लेकिन थ्री क्वार्टर लेंथ कोट में जो ये वाला कोट होता है, आ, बस थ्री क्वार्टर आता है, थ्री क्वार्टर्स नहीं आता। इसके अलावा जब भी आएगा ये एडजेक्टिव की तरह काम करेगा, कंपाउंड एडजेक्टिव की तरह काम करेगा। जैसे three day, three ten member, ये कंपाउंड एडजेक्टिव ही थे वहाँ पे। प्रीवियस वीडियो में ही है ये आपके पास अवेलेबल। अब आपके पास आता है ऑफ। सर ये आप क्या पढ़ा रहे हैं, Noun पढ़ा रहे हैं प्रेपोजिशन? मैं ऑफ कोर्स Noun पढ़ा रहा हूँ और इसमें आप कुछ चीज़ें हाफ के साथ हैं। अभी हम फ्रैक्शन में पढ़ रहे थे तो हमारी जो स्टार्टिंग हुई थी, अगर आप पीछे जा सकते हैं थोड़ा सा, आ, मैं स्टार्टिंग में लेके जाता हूँ आपको बिल्कुल। तो हमने a half, a quarter, three quarters के बारे में भी बात की है और फ्रैक्शन में ये भी है। तो क्या क्या चीज़ें हमारे लिए ज़रूरी हैं, क्या क्या नहीं है, वो मुझे डिसाइड करने दीजिए और मैं आपको ये एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। ऑफ के साथ हम क्या पढ़ते हैं, half is not always followed by of. तो अभी हम इन चारों को लास्ट में देखेंगे, मतलब अभी चारों को जो है लास्ट में नहीं, इसी अगली शीट में देखेंगे। और साथ ही साथ इस चीज़ को और देखिएगा, ऑफ का जो प्रयोग है, ये जो हमारा हमारा जो पार्ट दिया है मैंने ओ एफ दे दिया ऑफ, ये वोकैब नहीं है, ये प्रीपोजिशन है। तो हाफ के साथ ऑफ का प्रयोग कैसे होगा? अगर आपके फ्रैक्शन की वैल्यू एक से कम है, अगर आपके फ्रैक्शन की वैल्यू एक से कम है तो आपको ऑफ लगाना पड़ेगा। With fraction below one use of before nouns लगाना पड़ेगा। लेकिन अगर डेसिमल्स की वैल्यू जो है एक से कम है तो use of of is optional, आप लगा भी सकते हो, आप नहीं भी लगा सकते। लेकिन अगर फ्रैक्शन की वैल्यू एक से ज़्यादा या डेसिमल की वैल्यू एक से ज़्यादा है तो हम ऑफ का यूज नहीं करते। विथ फ्रैक्शन और decimals over one use plural nouns without of. तो अब समझ में आ गया ऑफ क्यों लगाया गया है। तो हाफ को मैं सिखा देता हूँ, हाफ को सिखा देता हूँ। इंटरेस्टिंग पार्ट है। तो ये चार पार्ट आपको दिखाई पड़े। Half is not always followed by of, तो हाफ के साथ जो ऑफ का यूज है वो ऑप्शनल है। Half of is use before, एक एक करके देखिएगा फिर हम समराइज करेंगे इसको, ठीक है। तो मैंने लिखा हाफ एन आवर और यहाँ लिखा हाफ ऑफ द स्टूडेंट। तो ये वाला ऑफ जो ब्रैकेट में है अगर मैं लगा दूं तो सही है, ना लगाऊं तब भी सही है। हाफ द स्टूडेंट्स भी सही है और हाफ ऑफ द स्टूडेंट्स भी सही है, ठीक है। और यहाँ पे लेकिन मैंने ऑफ नहीं लगाया, वो क्या है, a half of is use before a noun with the determiner, वो छोड़िएगा। हाफ ऑफ मतलब Noun से पहले आप हाफ, हाफ के साथ ऑफ का प्रयोग कर भी सकते हो और नहीं भी कर सकते। Half her time, half a cheese pie, हाफ ऑफ भी लगा सकते हो, लेकिन अगर यूनिट ऑफ मेजरमेंट है या क्वांटिटी है तो ऑफ नहीं आएगा। अ माइल एक Noun है लेकिन ऑफ नहीं आ सकता क्योंकि यूनिट ऑफ मेजरमेंट है। हाफ एन आवर, यहाँ देखिएगा, आ, मैंने कहा कि यहाँ पर ऑफ का जो प्रयोग है वो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, लेकिन अगर हाफ के बाद जो Noun आया है वो एक यूनिट ऑफ मेजरमेंट है, यूनिट ऑफ मेजरमेंट है। टाइम यूनिट ऑफ मेजरमेंट नहीं है, आवर है, डे है, मंथ है, वीक है। Half a week, half of a week नहीं होगा, हाफ अ वीक। वीक जो है टाइम को मेजर करता है, दिनों को मेजर करता है। तो यहाँ पर ऑफ लगा दिया तो गलती, अगर यहाँ पे ऑफ लगा दिया, ऑफ लगा दिया तो आ, कोई गलती नहीं है, ना लगाया तब भी कोई गलती नहीं। लेकिन अगर प्रोनाउन के साथ लगा रहे हो, हाफ ऑफ देम, अगर प्रोनाउन है तो ऑफ लगाना पड़ेगा, लेकिन अगर Noun है तो ऑफ का यूज कैसा है, ऑप्शनल है। आसान हो गया। तो ये बड़ी जल्दी सिखा लिया मैंने आपको, लेकिन आ, जब ये नोट्स बनाए जाते हैं तो बहुत समय लगता है। फिर से पढ़ते हैं, फिर से देखते हैं। Half is not always followed by of. तो हाफ के साथ अगर एक Noun है जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट है तो ऑफ नहीं आएगा, जो हम पार्ट सी में देख रहे हैं। लेकिन अगर यूनिट ऑफ मेजरमेंट नहीं है तो आप ऑफ लगा भी सकते हैं, इसको हटा भी सकते हैं। तो यही रीजन है कि यहाँ पर ऑफ को मैंने ब्रैकेट में लिया हुआ है। और चीज पाए, ये एक यूनिट ऑफ मेजरमेंट नहीं है, हर टाइम यूनिट ऑफ मेजरमेंट नहीं है, तो ऑफ लगाया भी जा सकता है, हटाया जा सकता है। लेकिन अगर यूनिट ऑफ मेजरमेंट है तो फिर आप ऑफ नहीं लगा सकते, पढ़ तो हम Noun ही रहे हैं ना। लेकिन अगर प्रोनाउन है तो आपको ऑफ लगाना पड़ेगा, और अगर Noun है और जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट नहीं है, यूनिट ऑफ मेजरमेंट नहीं है, तो आप ऑफ लगा भी सकते हैं और आप ऑफ हटा भी सकते हैं। हो गया खत्म। अब हम आते हैं इस पे, with fraction below one, fraction below one use of before nouns, इनको लगाना बहुत जरूरी है। जैसे आपके पास ये आए three quarters of an hour, अब थ्री क्वार्टर्स की जो वैल्यू हो गई, थ्री फोर्थ की जो वैल्यू हो गई, एक से तो कम है। Seven tenths of a mile, a third of the, a third students, a third students नहीं बोल पाएँगे, थ्री फोर्थ अ ईयर नहीं बोल पाएँगे। तो ये फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन की वैल्यू सभी की थ्री फोर्थ है, थ्री फोर्थ है, थ्री फोर्थ मैंने हर जगह ले लिया ये। आ, ये जो है सेवन टेंस है, थ्री क्वार्टर्स है, टू फिफ्थ भी लगा सकता हूँ, एक ही जैसे आ गए सारे ये, तो वो अलग अलग भी हो सकते थे। तो इनके साथ अगर फ्रैक्शन की वैल्यू एक से कम है तो आपको ऑफ लगाना ही पड़ेगा। ये बड़ा इंटरेस्टिंग पार्ट है, और इससे ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये है।
सर इसमें सब टू थर्ड ही लिखा हुआ है आपने, वो ठीक है। नाउ एक और इशू आता है जो हमने सब्जेक्ट और एग्रीमेंट में भी डिस्कस किया हुआ है, लेकिन वहां पर इसे मैंने बहुत प्रोमिनेंटली डिस्कस नहीं किया। बात यह है कि टू जो फ्रैक्शन जो है इसके बाद अगर काउंटेबल Noun आए, फ्रैक्शन के बाद जो फ्रैक्शन है जो, जो कि ऑफ कोर्स एक से कम है, कि ऑफ के बाद अगर जो काउंटेबल Noun आएगा वो सिंगुलर नंबर में आएगा या प्लूरल नंबर में आएगा, वो मुझे चेक करना है। और यहाँ पे ग्रामर बहुत ज़्यादा रोल प्ले नहीं करेगी, आपकी अवेयरनेस, आपकी अलर्टनेस जो है आ, ये डिसाइड करेगी। तो अगर मैं बात करता हूँ टू थर्ड्स ऑफ द बुक और टू थर्ड्स ऑफ द बुक्स, दोनों में से सही कौन सा है ये आपको कॉल करना है। मान लीजिए मेरे पास ये Malcolm Gladwell the tipping point पड़ा हुआ है, एक बुक है, और मैंने इस किताब का टू थर्ड्स पार्ट पढ़ लिया, तो एक किताब का टू थर्ड पार्ट हो सकता है। मेरे पास ऐसी बहुत सारी बुक्स इधर रखी हुई हैं। मैंने मैंने एक नॉवेल भी लिया हुआ है, Pride and Prejudice by Jane Austen, शायद आप में से कई लोगों ने पढ़ा हो इसे। तो मेरे पास जितने नॉवेल्स हैं उनका टू थर्ड्स पार्ट हो सकता है। ये बहुत सारे नॉवेल्स रखे हैं, बहुत सारी बुक्स रखी हुई हैं मेरे पास, वो बहुत सारी बुक्स रखी हुई हैं मेरे पास। तो जितनी किताबें अवेलेबल हैं, जितनी किताबें अवेलेबल हैं उनका दो तिहाई भाग और एक किताब का दो तिहाई भाग हो सकता है। कि मैंने इस किताब का two thirds of the book, I I have finished two thirds of the book, ठीक है। तो लॉजिकली आपको देखना पड़ेगा। तो two thirds of the book सही है, एक किताब का दो तिहाई भाग हो सकता है। जितनी किताबें अवेलेबल हैं उनका भी दो तिहाई भाग हो सकता है। ऐसा हो सकता है कि इस पेन का दो तिहाई भाग जो है, टू थर्ड्स पार्ट जो है डैमेज हो जाए, हो सकता है। अब मेरे पास जितने पेन्स अवेलेबल हैं उसमें से टू थर्ड्स पेन खराब हो जाए, ये भी हो सकता है। तो हमेशा जो बाद में Noun आता है उसको ध्यान रखिएगा, दोनों सही है ना। अब हम गोल्ड पे आते हैं, तो गोल्ड जितना भी गोल्ड है भाई, गोल्ड मेरे पास नहीं पड़ा हुआ है, किताबें पड़ी हुई हैं, मैं टीचर हूँ, गोल्ड थोड़ा बहुत वाइफ के पास पड़ा हुआ, मेरे पास तो नहीं है, तो गोल्ड ये आ गया। लेकिन ये अनकाउंटेबल Noun है, अनकाउंटेबल Noun का प्लूरल नंबर नहीं हो सकता है, इसलिए ये गलत है। बड़ा सोचना पड़ेगा, सोच सोच विचार करना पड़ेगा आपको। आप सोचे कि हम संजय सर के वीडियो देख लेंगे और सब सीख जाएंगे ना। संजय सर के वीडियो देखिए, संजय सर का कंटेंट देखिए और उसे कॉम्प्रीहेंड करिए ना। Two thirds of the student, क्या ये सही हो सकता है? एक विद्यार्थी का दो तिहाई, ये नहीं हो सकता, लेकिन जितने विद्यार्थी हैं उनका टू थर्ड्स हो सकता है, हो सकता है। तो यहां पर प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल पॉसिबिलिटी नहीं है, इसलिए इनकरेक्ट है, ये करेक्ट है, लेकिन यहां पर ये दोनों करेक्ट है। तो इस पर बैठिए, सोचिए, चिंतन करिए, चिंता मत करिए।
तो ये फ्रैक्शन बिलो वन की बात हो रही है, इनके साथ ऑफ का यूज तो मैंडेटरी है, लेकिन बाद में जो Noun आएगा वो सिंगुलर आएगा या प्लूरल आएगा, वो आपकी अवेयरनेस, आपकी अलर्ट अलर्ट रहने की क्षमता जो है वो डिसाइड करेगी। तो एरर्स बनाई जा सकती है क्योंकि हम पढ़ Noun ही रहे हैं। ये तो क्लियर है, काउंटेबल Noun का प्लूरल नंबर नहीं बनता, लेकिन स्टूडेंट का तो प्लूरल नंबर बन सकता है। सर ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, लेकिन सर यहाँ पे सही है। हाँ, क्योंकि ये प्रैक्टिकली हो सकता है। जितनी किताबें हैं उनका टू थर्ड्स पार्ट, एक ही किताब का two thirds part, two thirds part, ये भी हो सकता है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे और अब हम आते हैं डेसिमल बिलो वन, जैसे लेट्स से zero point two five. तो यहाँ पर आप ऑफ चाहें तो लगा सकते हैं, zero point six of a mile, zero point one six two five of a centimetre. आप चाहें तो इसको हटा सकते हैं, जीरो पॉइंट सिक्स माइल भी बोल सकते हैं and zero point one six two five centimetres भी बोल सकते हैं, अगर डेसिमल की वैल्यू एक से ज़्यादा है। वो डाउन का नंबर देख लीजिएगा, अब एक से ज़्यादा हो गया भाई, मतलब एक से तो कम ही है, लेकिन है क्या zero point one six two five centimetre नहीं, सेंटीमीटर्स, जीरो पॉइंट सिक्स माइल नहीं, जीरो पॉइंट सिक्स माइल। अगर आपको माइल लगाना है तो ऑफ लगाना पड़ेगा। वो लिखने से आपको जरा एक बार समझ में आ जाएगा, और मैथमेटिकल एप्टीट्यूड तो आप लोगों का अच्छा है ही है, तो वो आप चेक कर सकते हैं, लेकिन मैथ्स के टीचर को भी ये बातें पता नहीं होंगी जिनसे भी आप मैथ्स पढ़ते हैं। फ्रैक्शन की वैल्यू एक से ज़्यादा है, ऑफ लगाना पड़ेगा। डेसिमल की वैल्यू एक से, सॉरी, फ्रैक्शन की वैल्यू एक से कम है तो आपको ऑफ लगाना पड़ेगा। डेसिमल की वैल्यू एक से कम है तो आपको ऑफ लगाना पड़ेगा। गुड है, ठीक है। विथ फ्रैक्शंस और डेसिमल्स ओवर वन आप प्लूरल Noun यूज करिए और बगैर आप इसको करिए। वन एंड हाफ आवर्स, अब ये जो ये तो डेढ़ हो गया ना, डेढ़, इसकी वैल्यू क्या हो गई, एक से ज़्यादा हो गई। तो आप ऐसा नहीं बोलेंगे वन एंड हाफ आवर, आप बोलेंगे one and half hours. Three and three eight miles, आप ये नहीं बोलेंगे कि यहाँ पे ऑफ लगाने की जरूरत है, three and three eights of a mile, ऐसे बोलने की जरूरत नहीं है। आप चाहें तो बोल सकते हैं, लेकिन अगर फ्रैक्शन और डेसिमल की वैल्यू एक से कम है और एक से ज़्यादा है तब क्या किया है मैंने देख लीजिएगा ना। 1.3 मिलीमीटर्स, हम 1.3 मिलीमीटर नहीं बोलेंगे, 2.5 माइल्स बोला हम लोग। एक चीज़ ये आई थी वन एंड हाफ आवर। अब हमारे पास एक प्रॉब्लम है, डेढ़ घंटे हिंदी में बोलते हैं डेढ़ घंटे, वन एंड हाफ आवर्स देख लीजिएगा यहाँ आता है one and half kilometres, one and half hours and two and half hours. Fraction की वैल्यू एक से ज़्यादा है इस बार, ठीक है। नाउ या अगर हमने Noun को बाद में रखा तो हम इसे करते हैं प्लूरल में यूज। अगर हम इसे पहले ले जाएं, वन के साथ ले आए तो वन किलोमीटर एंड हाफ, और वन है तो आप आ किलोमीटर एंड हाफ भी बोल सकते हैं। वन एंड हाफ आवर्स सही है। अगर आवर को यहां उठा के ले जाएं आवर्स को, तो वन के बाद आ जाएगा, तो इसको कैसे लिखा जाएगा, वन आवर एंड हाफ, और वन को एन आवर एंड हाफ तो बोल ही सकते हैं। अब इस केस में आइएगा, टू एंड हाफ आवर्स, ढाई घंटे, ठीक है। अब हम अगर आवर्स को यहां ले जाएं तो कहां ले जाएंगे, टू के बाद ले जाएंगे। अब टू के बाद जो लिखा जाएगा वो प्लूरल नंबर में लिखा जाएगा, तो हम इसे टू आवर्स एंड हाफ लिख सकते हैं। तो इसको समझते कैसे, डेढ़ घंटे को हम कैसे लिख सकते हैं, डेढ़ घंटे को वन एंड हाफ आवर्स। अगर वो आवर है या Noun जो लगा रहे हैं वो बाद में लगा रहे हैं तो प्लूरल नंबर में आएगा, वन के साथ लगा रहे हैं तो वो सिंगुलर नंबर में आएगा। बस इसको लिख के देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। अच्छा, ढाई घंटे बोल के देख लेते हैं, चलो। आ, ये सॉरी, ये हमने समझ लिया पार्ट। अभी हम इस पे जाएंगे, इस वाले पार्ट को और डिस्कस करेंगे। लेकिन आपको हाफ वाला पार्ट क्लियर है। हाफ के बाद अगर Noun है तो आप ऑफ लगा भी सकते हैं, ना भी लगाएं। लेकिन हाफ के बाद जो Noun अगर दिखाता है यूनिट ऑफ मेजरमेंट को, तो आप ऑफ नहीं लगा सकते। लेकिन अगर आपके पास प्रोनाउन है हाफ ऑफ अस, तो हाफ अस नहीं बोलेंगे, हाफ ऑफ अस बोलेंगे। अगर हम लगाते हैं द बॉयज, तो हाफ द बॉयज भी बोल सकते हो और हाफ ऑफ द बॉयज भी बोल सकते हो। लेकिन लगाते हो half a day, half half an hour, तो आप ऑफ नहीं लगा सकते क्योंकि ये यूनिट ऑफ मेजरमेंट है। और फिर हमने बात करी फ्रैक्शन की वैल्यू जो एक से कम है, डेसिमल की वैल्यू एक से कम है तो ऑफ का यूज ऑप्शनल है। अगर फ्रैक्शन की वैल्यू एक से कम है तो आपको ऑफ यूज करना पड़ेगा, और अगर एक से ज़्यादा है तो आप ऑफ का यूज नहीं कर, नहीं करते। ठीक है, हमारे पास एक Noun आता है गुना। अभी हमने बोला डेढ़ घंटा, तो हम बोल सकते हैं डेढ़ गुना। हम बोल सकते हैं ढाई घंटे, ढाई दिन, तो हम बोल सकते हैं ढाई गुना। तो गुना दिखाने के लिए जो वर्ड आता है वो आता है टाइम्स। इसको समझने के लिए आप ये देखिएगा, तो आ, जो टाइम्स वाला वर्ड है, the noun times is placed after the fraction and it must be plural. Three and a quarter, सवा तीन, सवा तीन गुना बोल रहा है, सवा तीन गुना, ठीक है ना। टाइम इसको देखिएगा, आवर्स वाले केस में क्या था, आवर है, डे है, वीक है, ये मंथ है, जो भी है, अगर बाद में लिखोगे तो मंथ, और वन के साथ लिखोगे तो आवर, ठीक है। टू के साथ लिखोगे तो लास्ट में लिखना है तो आवर्स, और टू के साथ लिखोगे तब भी आवर्स।
आवर है, डे है, वीक है, तो ये ऐसे लिखे जाएंगे। अगर बाद में लिखा गया तो प्लूरल नंबर, और वन के साथ लिखा गया तो सिंगुलर नंबर, बाद में लिखा गया तो प्लूरल नंबर, और 2 3 4 5 6 7 जो भी लिखा हो उसके साथ जो लिखोगे वो प्लूरल नंबर ही आएगा। तो आवर है, डे है, वीक है, हम ऐसे करके लिख सकते हैं, लेकिन टाइम्स को हमें लास्ट में ही लगाना पड़ता है। जो वर्ड टाइम्स लिखा हुआ है ये, अ, लास्ट में ही आता है। My salary has increase three and quarter times, मेरी सैलरी जो है सवा तीन गुना बढ़ गई है। सवा तीन दिन, सवा तीन घंटे नहीं बोलना, ठीक है। बहुत आराम से सोचिएगा, अदरवाइज प्रॉब्लम हो सकती है यहाँ पे। ये कुछ एक्सप्रेशंस हैं जो हमारे सामने हैं, जिनको हम एक एक करके अभी देखते हैं। नाउ डेढ़ रुपए अगर मुझे बोलना है, थोड़ा हिंदी का मैं यूज कर रहा हूँ, तो वन के साथ लिखा तो वन रूपी एंड हाफ, या मैं कह सकता हूँ वन एंड हाफ रुपीज, अगर बाद में लिखा तो रुपीज। तो इस समय ये भी सही है और ये भी सही है। लेकिन डेढ़ गुना, तो जो वर्ड टाइम आता है, टाइम को हमेशा कहाँ लिखा जाता है, लास्ट में लिखा जाता है, और हमेशा कैसा होता है, ये प्लूरल होता है ये। तो ये वाला इनकरेक्ट है, ये वाला जो है करेक्ट है। अब डेढ़ महीना वन के साथ लिखा तो सिंगुलर नंबर में लिखना पड़ेगा, one month, one month and half. लेकिन अगर मंथ को बाद में करना है तो हमें क्या लिखना पड़ेगा, प्लूरल में लिखना पड़ेगा। दोनों सही है। डेढ़ घंटा बोलना है, आवर को अगर वन के साथ लिखना है तो वन आवर, और अगर बाद में लिखना है तो वन आवर्स, सब सही है। बट टाइम वाला जो वर्ड है गुना, गुने वाले सेंस में आता है, हाउ मेनी टाइम्स, तो ये लास्ट में ही लिखा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अब देख लेते हैं ढाई, ढाई रुपए। अब ढाई रुपए कौन यूज करता है यार, तो टू रुपीज एंड हाफ, ये भी सही है। अगर टू के साथ लिखोगे तो प्लूरल नंबर ही आएगा, और बाद में लिखोगे तो प्लूरल नंबर ही आएगा, प्लूरल नंबर ही आएगा। अब टू टाइम्स, टाइम्स जो है वो लास्ट में ही लगाया जाता है फ्रैक्शन के, तो, अ, जो ये वाला एक्सप्रेशन है इनकरेक्ट है, और टू एंड हाफ टाइम्स ये वाला एक्सप्रेशन करेक्ट है। ढाई महीना, अब टू के साथ लिखोगे तो मंथ ही लिखना पड़ेगा, यहाँ लिखो या यहाँ लिखो प्लूरल में ही आएगा, ठीक है, दोनों सही है। ढाई घंटा टू के साथ लिखोगे तो आवर्स ही लिखना पड़ेगा, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, आवर्स ही आएगा, और लास्ट में तो हमेशा प्लूरल ही आता है, तो ये दोनों सही है। तो आप एक बार इनको देखिएगा, बस केवल टाइम के साथ प्रॉब्लम आ रही है। टाइम वाला जो वर्ड है, जो गुना वाला आता है, वो लास्ट में ही लगाया जा सकता है, लेकिन मंथ है, वीक है, मंथ्स है, वीक्स है, डेज है, इनको आप अगर वन के साथ लिखोगे तो सिंगुलर नंबर, और बाद में लिखोगे तो प्लूरल नंबर, टू के साथ लिखोगे तो प्लूरल नंबर, और बाद में तो आते ही प्लूरल में है ये। तो इस तरीके से आपका मैंने बहुत सारा टाइम सेव कर लिया इन चीज़ों को सिखा के। कई बार ये इम्प्रूवमेंट में आते हैं, और वहाँ पे आप जो स्पोकन इंग्लिश में, अ, सोशल मीडिया पे जो यूज करते हैं वो काम नहीं करेगा। आपको बिल्कुल, अ, एक्यूरेसी होनी चाहिए आपके लिखने में।
ठीक है। Now use of cardinals and ordinal numbers to show sequence. मैं यहाँ पे आ, थोड़ा सा यूज करूँगा एडजेक्टिव का। आ, जब मैंने आपको एडजेक्टिव के टॉपिक को पढ़ाया तो मैंने कहा जो कार्डिनल सीधे नंबर है one two three four five number बताते हैं और ऑर्डिनल जो है वो सीक्वेंस दिखाते हैं। The first boy, the third car, the seventh pen, the twelfth girl, sequence ही दिखाते हैं। लेकिन हम यहाँ पे जो लिख रहे हैं वो ये लिख रहे हैं use of cardinal and ordinal numbers to show sequence. Sequence दिखाने के लिए हम दोनों का प्रयोग कैसे करते हैं वो हम देखने जा रहे हैं। द प्लस ऑर्डिनल का यूज Noun के पहले किया जाता है। ऑर्डिनल कौन से होते हैं? उल्टे number, first second third fourth. और कार्डिनल कैसे होते हैं? सीधे नंबर वन टू थ्री फोर फाइव। ठीक है, जैसे द फोर्थ बुक चौथी किताब, द थर्ड एक्ट तीसरा एक्ट, कोहली की उनतालीसवीं century thirty nine century, the fourth day of the course. तो हमने अगर ये सीक्वेंस दिखा रहा है और सीक्वेंस दिखाने के लिए अगर हम यूज करते हैं ऑर्डिनल्स का, ऑर्डिनल्स का तो आपको पहले लगाना है। लेकिन कार्डिनल्स कैसे आते हैं? बुक नंबर फोर या बुक फोर बोलिए। अगर हम फोर को यहाँ लगा दें तो लगाना पड़ेगा फोर बुक्स, चार किताबें। हम क्या कह रहे हैं? चौथी किताब। तो या तो बोलिए द फोर्थ बुक या बोलिए बुक फोर या बुक नंबर फोर भी लगा सकते हैं। द थर्ड एक्ट, अगर हमने थ्री यहाँ लगा दिया तो क्या लगाना पड़ेगा? थ्री एक्ट्स, तीन नाटक। लेकिन हम क्या कह रहे हैं? तीसरा नाटक, तीसरा एक्ट जो था, तो एक्ट नंबर थ्री, एक्ट थ्री से भी काम चल सकता है। कोहली थर्टी नाइन सेंचुरी, एक सेंचुरी की बात कर रहे हैं हम लोग, तो century number thirty nine by Kohli. The fourth day of course, ordinals पहले आते हैं और कार्डिनल्स जो है बाद में आते हैं, कार्डिनल्स बाद में आते हैं। एक चीज और आपको सीखनी पड़ेगी, द प्लस ऑर्डिनल्स, ऑर्डिनल्स उल्टे वाले फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ का यूज किंग्स और क्वीन के नामों के बाद किया जाता है। जैसे अगर आप रोमन न्यूमरल यूज करते हैं तो आप ऐसा लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप इनको एक्सप्लेन करते हैं तो हेनरी एट नहीं आएगा, Henry the eighth, Louis the fourteenth, Elizabeth the second and George the fifth. तो एक चीज तो आपको क्लियर हो गई है, ऑर्डिनल्स के साथ हम आर्टिकल द का यूज कर रहे हैं। अगर मैं लिख देता हूं नॉर्मली जो कार्डिनल्स वन टू थ्री फोर फाइव है Noun से पहले आते हैं, तो हमने लिखा फोर बुक्स, इसका मतलब क्या होगा? चार किताबें। इसका मतलब क्या होगा? किताब संख्या चार या चौथी किताब। चौथी किताब को हम बोल सकते हैं द फोर्थ बुक या बुक फोर या बुक नंबर फोर भी लगा सकते हैं।
ठीक है सर, ये बढ़िया है। अब ये जो हमारा जो फ्रैक्शन वाला पार्ट था, आई थिंक थर्टी मिनट्स में मैंने ख़त्म कर दिया। ये आपको इसे एक बार और देखना है और जो चीज़ समझ में ना आ रही हो समझ के लिखिएगा। मैंने हर चीज़ आपको यहाँ समझाई, ठीक है। आ, रूल नंबर नेशनैलिटीज की जब हम बात करते हैं तो रूल नंबर ट्वेल्व मैंने आपको पढ़ाया था सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में, और मैंने कहा था द प्लस एडजेक्टिव अगर आ जाए तो ये उस ग्रुप के पूरे ग्रुप को दिखाता है और एक प्लूरल वर्ब का यूज किया जाता है। तो द रिच का मतलब क्या था? सारे अमीर लोग, द पुअर सारे गरीब लोग, द यंग सारे युवा लोग, द ओल्ड सारे बूढ़े लोग, द इंग्लिश सारे इंग्लैंड के लोग, द फ्रेंच सारे फ्रांस के लोग। तो सर हम ऐसा कैसे बोलेंगे सारे अमेरिका के लोग, सारे भारत के लोग? ये चीज हम नेशनैलिटी जानने के बारे में हम जानना चाहते हैं। सारे रशिया के लोग कैसे बोलेंगे सर हम? आइए चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो हम देख रहे हैं कंट्री, एडजेक्टिव, कंट्री का उसका एडजेक्टिव क्या होता है, और अगर एक व्यक्ति को दिखाना है तो कैसे बात करनी है, और उसका पॉपुलेशन पूरी संख्या को दिखाना है। लेट्स से कंट्री इंडिया, कंट्री का एडजेक्टिव क्या हो गया? इंडियन। एक व्यक्ति को क्या बोलोगे? एन इंडियन। लेकिन द इंग्लिश को हमने क्या दिखाया? सारे अंग्रेज। लेकिन अगर हमें दिखाना है सारे भारतीय तो द इंडियन नहीं, द इंडियंस। यही हम चेक करने जा रहे हैं। इंडिया के सारे लोगों को हम दिखाते हैं द इंडियंस, द इंडियन नहीं। फ्रांस के सारे लोगों को कैसे दिखाते हैं हम लोग? जापान के कैसे लोगों को दिखाते हैं? द जापानीज, ये ऐसा आएगा। ऑस्ट्रेलिया के सारे लोग द ऑस्ट्रेलियंस, यहाँ पे एक एस का चक्कर पड़ रहा है। और फ्रांस के सारे लोग द फ्रेंच। तो प्रॉब्लम आ रही है, कुछ केसेस में हमें प्लूरल नंबर बनाना पड़ रहा है, कुछ केसेस में बनाना नहीं पड़ रहा है। इनका मतलब क्या है? सारे सभी इंडियन, सभी जापानीज, सभी ऑस्ट्रेलियन, सभी फ्रेंच, सभी फ्रांस के निवासी। ये इंटरेस्टिंग पार्ट है। तो इन चीज़ों को हम देखने जा रहे हैं जरा, अभी इसको देखेंगे। और हम एक कंट्री को ले लेते हैं India. The name of the country क्या हो गया? इंडिया। एडजेक्टिव क्या हो गया? इंडियन। अगर एक भारतीय की बात करनी है तो एन इंडियन, सभी भारतीयों की बात करनी है तो द इंडियन। ठीक है, अब हम कंपेयर करते हैं इसको डेनमार्क और जापान से। तो डेनमार्क का जो एडजेक्टिव है वो है डेनिश और जापान का जो है जापानीज। अगर हमें डेनमार्क के एक व्यक्ति को दिखाना है तो हम बोलेंगे अ डेन। अगर हमें जापान के एक व्यक्ति को दिखाना है तो हम बोलेंगे अ जापानीज। लेकिन अगर सारे डेनमार्क के लोगों को दिखाना है तो द डेन्स, सारे जापान के लोगों को दिखाना है द जापानीज।
सर क्या याद करना पड़ेगा? ये याद नहीं कर सकते तो कम से कम सुन तो सकते हैं। सुनने में क्या समस्या है? सुनने में कोई समस्या नहीं है, कोई भी परेशानी नहीं ना। फिर से आते हैं हम लोग, इंडिया वाला तो ले लिया, अब आते हैं फ्रांस के पास और अमेरिका के पास। फ्रांस का जो एडजेक्टिव है फ्रेंच है, अमेरिका का जो एडजेक्टिव है अमेरिकन है। तो एक फ्रांस के व्यक्ति को दिखाने के लिए हम क्या बोले, आ फ्रेंच ना, वो आता है अ फ्रेंचमैन, अ फ्रेंच वुमेन। लेकिन अमेरिका के एक व्यक्ति को दिखाने के लिए एन अमेरिकन। अब पूरी सारे जैसे सारे भारतीय के लिए हम क्या लगाते हैं, द इंडियंस, ठीक है। तो फ्रांस के सभी लोगों को दिखाने के लिए हम क्या लगाएँगे, द फ्रेंच। लेकिन अमेरिका के सारे लोगों को दिखाने के लिए द अमेरिकन। तो कई बार वो एस लगाता है, कई बार एस नहीं लगाता। ये जो है, आ, ये चीजें जो है हमने अभी देखी, ठीक है, जो मैंने अभी आपको सिखाया वही है पार्ट, ठीक है। ये सभी वर्ड्स इंक्लूडिंग एडजेक्टिव्स, क्योंकि ये कंट्री के नाम से बने हुए हैं, सारे वर्ड जो आपको दिखाई पड़ रहे हैं कंट्री के नाम से बने हुए हैं, और इसलिए हमेशा ये कैपिटल लेटर्स में आएँगे। वैसे अगर मैं लिखता हूँ अ बॉय, अ बॉय, तो बी जो है स्मॉल में आएगा, लेकिन अगर मैं बोलता हूँ एन इंडियन, तो एन इंडियन जो है आई जो है कैपिटल से आएगा, एन इंडियन। तो ऑफ कोर्स ये चीज़ आपको जाननी चाहिए। दूसरा जो पार्ट है, usually the singular noun is the same as the adjective. A Greek, the Greek, a Mexican हो जाएगा। द प्लूरल एक्सप्रेशन, हल्के हल्के सीखिएगा, the plural expression is usually the same as the adjective plus S. कुछ केसेज में हम एडजेक्टिव में एस नहीं लगा रहे हैं, लेकिन अधिकतर केसेज में हम जो है एस लगाते हैं। इंडिया वाले केस में इंडियंस लगाना पड़ा, ऑस्ट्रेलिया वाले केस में ऑस्ट्रेलियंस लगाना पड़ा। द, द ऑस्ट्रेलियन से, जैसे हमने बोला द फ्रेंच, अगर मैं बोलता हूं, एक सेकेंड मैं आता हूं यहाँ पे, अगर मैं बोलता हूं द फ्रेंच, तो इसका मतलब क्या है, फ्रांस के सारे लोग, फ्रांस सभी फ्रांस के लोग जो हैं। लेकिन अगर हमें दिखाना है सारे भारत के लोग, तो हमें बोलना पड़ता है द इंडियंस, हमें एस लगाना पड़ता है, द इंडियन से काम नहीं चलेगा, ठीक है। ये चीज आपको नोटिस करनी है यहाँ पे, और एक बार देख लीजिएगा, हर चीज याद करने की जरूरत नहीं है, अगर आप इसे गो थ्रू भी कर लेंगे तो आपका काम हो जाना चाहिए, ठीक है ना। जैसे अगर एक को दिखाना है तो भैया ये आएगा, अगर दिखाना है सभी को द ग्रीक्स, अगर सबको दिखाना है द मैक्सिकन्स। Words ending in E S E, Japanese and Swiss, ये मैंने आपको ग्रुप डी में पढ़ाया था, remain unchange for plural number. अगर दिखाना है सारे जापान के लोग तो द जापानीज, एक जापान का व्यक्ति आ जापानीज, एक स्विट्जरलैंड का व्यक्ति आ स्विस, सारे स्विट्जरलैंड के व्यक्ति द स्विस। तो मैं वही सिखाने जा रहा हूं आपको, एक बार इसको देख लीजिएगा जो मैंने आपको सिखाया। सारे फ्रांस के लोग द फ्रेंच, सारे भारत के लोग द इंडियंस, सारे मैक्सिको के लोग द मैक्सिकन्स। ये वाला पार्ट जो है आज की डेट में आपको ये नोट्स पे कहीं नहीं मिलेगा किसी के, आ, ये मैं अपनी तारीफ कर रहा हूँ, ठीक है। तो क्या चीज़ हमने सीखी, आ, एक तो ये प्लूरल नंबर में आएंगे और ये थोड़ा सा कंट्री टू कंट्री डिपेंड करता है, लेकिन अगर कंट्री के एंड में ई एस ई आ रहा है, जैसे फ्रेंच है, इंग्लिश है, ब्रिटिश है, वो अलग है, वो अलग है, एक्सेप्शन हमेशा रहेंगे यहाँ पे। लेकिन अगर जैसे ने, नेपालीज, द चाइनीज, द द है ना, द चाइनीज, द जापानीज, ये सिंगुलर नंबर, ये प्लूरल नंबर में ही रहेगा, इसमें एस लगाने की जरूरत नहीं है। और एक स्विस वर्ड है जिसमें ये ऐसा रहता है, जिसे हमने ग्रुप डी में डिस्कस किया, जिसको मैं भी दिखाऊंगा आपको। तो ये कुछ है जो आप देखिएगा, Chinese, Congolese, Portuguese, the British, the English, the Irish, the Spanish, इनमें एस नहीं लगा हुआ है। लेकिन American, Belgian, Brazilian, European, Italian, Kenyan, Norwegian, Russian, जब प्लूरल नंबर दिखाया तो एस लगा रखा है। मैं आपको दिखाता हूँ, अलग से दिखाता हूँ, एक एक करके समझा देता हूँ आपको, एक बार देख लीजिएगा थोड़ा सा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, ऐसे दिखा देता हूँ। कंट्री अमेरिका, एडजेक्टिव अमेरिकन, एक व्यक्ति एन अमेरिकन, सभी अमेरिकन द अमेरिकन। बेल्जियम, ये है एडजेक्टिव बेल्जियन, एक निवासी बेल्जियम का अ बेल्जियन, सभी बेल्जियंस के लिए द बेल्जियन, ठीक है। नाउ ब्राजील, एडजेक्टिव क्या है? ब्राजीलियन, एक व्यक्ति के लिए अ ब्राजीलियन, सभी के लिए the Brazilians. Europe, adjective European, एक व्यक्ति के लिए आ यूरोपियन, सभी यूरोपियंस के लिए द यूरोपियन, ठीक है। ए एन वाले का ध्यान रखिएगा, ए एन में तो एस लगाना पड़ेगा, जितने भी एडजेक्टिव ए एन से बन रहे हैं। Country Italy, adjective Italian, person an Italian, एक व्यक्ति, और सारी सारे इटाली इटली के निवासी द इटालियंस। कीनिया, एडजेक्टिव क्या है? कीनियन, पर्सन एक व्यक्ति आएगा तो अ कीनियन, और सभी आएंगे द कीनियंस। नॉर्वे, कंट्री जो है नॉर्वे है, एडजेक्टिव क्या है? नॉर्वेजियन, नॉर्वे का एक निवासी अ नॉर्वेजियन, सभी नॉर्वे के निवासी द नॉर्वेजियंस। रशिया, अब जो अगर मैं कहता हूं द फ्रेंच, फ्रेंच के साथ जो वर्ब आएगी वो कैसी आएगी? फ्रांस के सभी निवासी आर आएगा। लेकिन अगर हमें कहना है द रशियंस, सभी रशियन, तो आप ये मत कह देना कि हम एडजेक्टिव लगा के काम चला लेंगे, आपको लगाना रशियन से काम नहीं चलेगा, आपको इसे हटाना पड़ेगा और आपको करना पड़ेगा the Russians, the Indians, the Americans, the Germans, the Norwegians, the Kenyans, the Australians, तो आर आएगा यहाँ, ठीक। और देखिए इजराइल, इजरायली, एक व्यक्ति एन इजरायली, द इजरायलीज। लेकिन ई एस ई अगर आता है, जैसे देखिएगा एडजेक्टिव में ई एस ई है तो सिंगुलर के लिए भी क्या आएगा, अ चाइनीज, और चाइना के सभी निवासियों के लिए द चाइनीज। कॉन्गो एडजेक्टिव कॉन्गोलीज, एक कॉन्गो का एक निवासी अ कॉन्गोलीज, और सभी निवासी द कॉन्गोलीज, ई एस ई है। इसमें आप नेपालीज को भी लगा सकते हैं। पोर्टुगल एडजेक्टिव पोर्तुगीज, पुर्तगाल का एक निवासी अब पोर्टुगीज, सभी निवासी द पोर्टुगीज। अगर ये ई एस ई है तो सिंगुलर भी दिखाएगा और प्लूरल भी दिखाएगा। ए एन है तो आपको एस लगाना पड़ेगा। इंडियन, अमेरिकन, ऑस्ट्रेलियन, पाकिस्तानीज, बांग्लादेशीज, उनको मैंने इंक्लूड नहीं किया यहाँ पे, ठीक है। स्विट्जरलैंड एडजेक्टिव इसका है स्विस, एक निवासी स्विस, सभी निवासी द स्विस। स्वीडन स्वीडिश एडजेक्टिव है और एक निवासी अ स्वीड और सभी निवासी द स्वीड्स। अभी जो स्विस वाला पार्ट है ये मैंने ग्रुप ई, सॉरी ग्रुप डी नहीं, ग्रुप ई में सिखाया था, जिनकी वो नाउन जिनकी सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म सेम रहती है। तो ग्रुप ई हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो इसमें जो फोर्थ पार्ट आया था, फोर्थ पार्ट जो आया था, ये तो मैंने समझा दिया आपको। जो फोर्थ पार्ट में था उसमें ये वर्ड थे जिनकी सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म एक जैसी रहती है। तो इसमें स्विस आया था और मैंने इसको ऐसे पढ़ाया था, आ, अगर एक व्यक्ति है तब भी स्विस और अगर प्लूरल नंबर है तब भी स्विस। वही चीज़ मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ। तो ये नोट्स बनाने में मैंने एक बहुत ज़्यादा मेहनत करी है आपके लिए और आपको भी इसको आ, आ, समझना चाहिए। और देख लीजिए ब्रिटेन, एडजेक्टिव जो है ब्रिटिश है, एक व्यक्ति अ ब्रिटिश। पहले हम लोग बोलते थे अ ब्रिटन, लेकिन अब ये जो है आ, यूज होता है, ब्रिटेन भी होता है, ब्रिटिशर यूज थोड़ा सा जरा कम होता है। और सभी ब्रिटेन के निवासी द ब्रिटिश, एस नहीं लगाया। सभी इंग्लैंड के निवासी द इंग्लिश, फ्रांस के निवासी द फ्रेंच, रशिया के सभी निवासी द रशियंस, भारत के सभी निवासी द इंडियंस। अब इंग्लैंड का देख लीजिएगा, एडजेक्टिव क्या है, इंग्लिश। इंग्लिश एक लैंग्वेज है जो हम पढ़ रहे हैं, लेकिन एक व्यक्ति को एन इंग्लिशमैन या आ एन इंग्लिश वुमेन, लेकिन सारे इंग्लैंड के लोगों के लिए क्या आएगा, द इंग्लिश। यहाँ पे हमने एस नहीं लगाया। आयरलैंड एडजेक्टिव क्या है, आयरिश। स्पेन का स्पेनिश, तो एक व्यक्ति एन आयरिशमैन या एन आयरिश वुमेन और अ स्पेनियर्ड।
और सभी आयरलैंड आयरलैंड के निवासी द आयरिश, आयरिशेज नहीं किया, द स्पेनिशेज नहीं किया। तो ये थोड़ा सा पार्ट है जो शायद आज की डेट में आपके लिए बहुत यूजफुल आपको लगे कि शायद आपको ना लगे, लेकिन ये जरूरी होता है। ये सारी चीज़ें जो है मैंने आपको आ, दिखाई। ना अगर आपका ए एन के साथ एंड हो रहा है और आपको सभी दिखाने निवासी वहाँ के, तो आप क्या करेंगे, आप वहाँ पे एस लगाएंगे। इजराइल का भी लगाया, स्वीड का भी लगाया, स्वीडन का। इंग्लिश, आयरिश, स्पेनिश ऐसे ही रहा। स्विस का आप जानते ही हैं, ये वाला स्विस का अलग हो गया, ब्रिटिश का अलग हो गया, और ई एस ई वाला है, ये वाला है। अगर ये है तो सिंगुलर को भी यही दिखाएगा और प्लूरल को भी यही दिखाएगा। तो ये नेशनैलिटीज के बारे में जब हम बात करते हैं, क्योंकि Noun है, ये Noun ही है, तो इनका हमें यूज आना चाहिए। तो इन चीज़ों को जो है हम लोगों ने देखा, और इसके साथ जो है आ, Noun का जो टॉपिक है ये भी काफ़ी लेंथी टॉपिक रहा, इसमें थ्योरी हम लोगों ने काफ़ी देखी। आ, ये टॉपिक भी अब एंड हो रहा है। आपने अगर जीवन में आ, कोई यात्रा करी है, मैं बहुत साम सिंपल हिंदी में आपको बात कर रहा हूँ, तो जब हम अपने घर से निकलते हैं और जो हमारी डेस्टिनेशन है, मंजिल है, वहाँ तक जाने के लिए हम बहुत सारा सामान लेकर चलते हैं। घर से हम काफ़ी पैकिंग करके चलते हैं, और जब हम अपनी मंजिल पर पहुंच जाते हैं तो हमें पता लगता है कि अरे जो सामान हम लाए हैं उसमें से कई का तो यूज ही नहीं हुआ। लेकिन जब हम घर से निकले थे तो हमने सारा सामान रख लिया था, ये सोच करके शायद इसकी ज़रूरत पड़े, शायद इसकी ज़रूरत पड़े। तो जब आप मंजिल पे पहुंच जाएंगे तो ऐसी कई चीज़ें निकलेंगी आपके बैग में जिसको शायद आपने यूज ना किया हो। सेम चीज़ जो है कंपटीशन में आपके साथ चल रही है। जब आप अपने घर से निकले अपनी मंजिल पाने के लिए, इस केस में आपकी मंजिल जो है सिलेक्शन है। तो कई चीज़ें आपको पढ़नी पड़ती हैं, और जितना हम ज़्यादा पढ़ेंगे, जितना अपने स्कोप को बढ़ाएंगे, इतना हमारा बढ़ता है कॉन्फिडेंस। लेकिन जब सेलेक्ट हो जाएंगे और यहाँ से पीछे सिलेक्शन के बाद जब देखोगे तो आप कह सकते हो अगर यार ये ना भी पढ़ा होता तब भी काम चल गया होता, अगर वो ना पढ़ा होता तो it will definitely add to the fear part, डर को बढ़ाएगा वो। तो यात्रा खत्म होने के बाद कई बार लगता है यार इसको बेकार में ले गया यार, इसका तो कहीं यूज ही नहीं हुआ। I am a traveller, I am a wanderer, मैं घूमता बहुत हूँ, तो मेरा बैग हमेशा पैक रहता है और बैग में से आधी चीज़ें मैं यूज नहीं करता, लेकिन लेके जरूर जाता हूँ। दवाइयाँ बहुत लेके जाता हूँ, यूज एक भी नहीं करता। टचवुड, मुझे दवाइयों की जरूरत अभी आज की डेट में नहीं पड़ रही है जिस दिन ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ।
तो जब आप एक टॉपिक को ख़त्म कर लेते हैं तो आ, क्या ज़रूरी था क्या ज़रूरी नहीं था तब पता लगेगा जब आप अपनी मंजिल पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। और वहाँ डिसाइड कर, करिएगा क्या ज़रूरी था क्या नहीं था। अभी तो आपके लिए सब ज़रूरी है और आ, ये पार्ट आपके लिए मैं कर रहा हूँ। थैंक्स तो लिखा ही हुआ है, मैं बाय बाय कर देता हूँ और Happy Learning करता हूँ और क्वेश्चंस पे मिलता हूँ फिर आपके साथ। बाय बाय। इस मैसेज को समझ लीजिएगा ज़रूर। Thank you.